नमस्कार। न्यूज़ क्लिक में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम, इतिहास के पन्ने मेरी नज़र से। कुछ दिन पहले कई समाचार पत्र और वेबसाइट्स ने समाचार प्रकाशित किए कि NCERT ने नवीं से बारहवीं कक्षा स्कूल के बच्चों के लिए जो टेक्स्ट बुक्स हैं उनमें कई चैप्टर्स हटा दिए हैं। रिपोर्ट्स स्केची थे, क्लियर नहीं थे। NCERT का जिक्र के साथ साथ उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद के भी रेफरेंसेस आ रहे थे। कंफ्यूजन के चलते एक वेबसाइट ने तो अपनी गलती को राउंड अबाउट मैनर में स्वीकार भी कर लिया। एक दूसरे वेबसाइट ने विशेष रूप से उल्लेख किया कि रिपोर्ट के कुछ अंश थे जिन्हें हटा दिया गया था। रिपोर्ट्स की हेडलाइन थी, NCERT makes changes to class twelfth history text books eliminating chapters on Mughal empire. Report थोड़ी मिसलीडिंग होने के बावजूद लेकिन बहुत चिंताजनक थी। सभी न्यूज़ रिपोर्ट्स में नवीं से बारहवीं कक्षा के स्कूली छात्रों के लिए इतिहास और political science की टेक्स्ट बुक्स में बड़े पैमाने पर बदलाव की बात कही गई थी। तो सच्ची कहानी क्या थी, क्या हुआ है और कब से ऐसा होता आया है? क्या ये डेवलपमेंट्स किसी प्रक्रिया का हिस्सा है या ये डिसीजन अचानक और एक बहुत ही नाटकीय तरीके से ले लिया गया है? धीरे धीरे ये स्पष्ट हो गया कि CBSE ने नाइन्थ से ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक, मतलब क्लासेस तक कि स्कूली छात्रों के सिलेबस में पिछले साल अप्रैल में बदलाव करने का एक अनाउंसमेंट किया था। एक बाकायदा अपने वेबसाइट में बुकलेट भी जारी किया था। CBSE ने सिलेबस में चेंजेस तो पिछले अप्रैल में किया, परंतु NCERT को एक्ट करने में काफी वक्त लग गया। पिछले साल CBSE के फैसले के बाद NCERT ने धीरे-धीरे टेक्स्ट बुक से चैप्टर रिमूवल का काम शुरू किया। डिलीटेड चैप्टर्स को हटाने के बाद नए पाठ्य पुस्तक यानी टेक्स्ट बुक्स हाल ही में मार्केट में मिलने लगी हैं। 2023-24 के एकेडमिक ईयर से इन्हीं किताबों का इस्तेमाल होगा। टेक्स्ट बुक्स में से इन चैप्टर्स को हटाया गया है, नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक के क्लासेस के। गुजरात 2002 के दंगे, आपातकाल यानी इमरजेंसी, शीत युद्ध यानी कोल्ड वॉर, नक्सली आंदोलन और सबसे महत्वपूर्ण मुगल साम्राज्य या फिर Mughal empire.
NCERT ने इस एक्सरसाइज को अपने सिलेबस रैशनलाइजेशन का हिस्सा बताया। NCERT के डायरेक्टर ने मीडिया को अभी हाल ही में बताया है कि स्टूडेंट्स को कोविड इंड्यूस स्ट्रेस से कोप नहीं कर पा रहे थे, इसलिए उन्होंने ये कदम उठाया है। एकेडमिक लोड कैसे उनका कम किया जाए तो उन्होंने यही चैप्टर्स हटाए हैं। ये अजीब था कि NCERT ने ये नहीं कहा कि चैप्टर्स को इसलिए हटाया गया है क्योंकि CBSE ने इन विषयों को सिलेबस से हटा दिया था। जितनी भी अथॉरिटेरियन रेजीम हो, इतिहास या political science के कोर्सेज टैंपर करते समय शायद नैतिक संकट से परेशान होते हैं। भारत और विदेशी मीडिया के कुछ सेक्शंस में ये महत्वपूर्ण चैप्टर्स हटाने की डेवलपमेंट को क्रिटिकली रिपोर्ट की गई थी। पिछले साल की बात कर रहा हूँ। प्रतिष्ठित website the diplomat ने लिखा था कि सिलेबस और टेक्स्ट बुक्स में ये डिलीशंस भारतीय इतिहास को रीराइट करने का प्रयास था। website ने बताया था कि मुगलों के योगदान पर एक पूरा अध्याय क्लास ट्वेल्थ की इतिहास की टेक्स्ट बुक से हटा दिया गया था। उस website का एक पैराग्राफ कोट कर रहा हूँ। The BJP and its Hindutva votaries have often argued that the NCERT texts currently in use give undue importance to Mughal rule. They want to shift the focus to the achievements of ancient India, which in their view is primarily a Hindu India. In their perspective, the medieval period was essentially a Muslim period, a view that historians have contested. लेकिन सरकारी एफिशिएंसी हमेशा बहुत खराब होती है। हालाँकि NCERT और CBSE ने इन चैप्टर्स को डिलीट करने का फैसला पिछले साल अप्रैल 2022 में लिया था, लेकिन नई किताबें अब जाके प्रकाशित हुई हैं। नतीजतन मेरे जैसे लोग अपने व्यक्तिगत रिकॉर्ड के लिए या फिर पढ़ाई के लिए इन्हें बहुत आसानी से खरीद सके थे। ये हैं वो किताबें। तीन वॉल्यूम में थीम्स इन इंडियन history है। ये पार्ट वन है, पार्ट टू है और ये पार्ट थ्री है। चौथी एक और history की किताब है जो जो आ, उन क्लासेस के लिए है, वो है थीम्स इन वर्ल्ड history. तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण किताबें हैं जो अब जाके शायद मिलनी बंद हो गई हैं, लेकिन कुछ वेबसाइट्स में और कुछ दुकानों में शायद अभी भी मिली हो। अगर आप उस इतिहास के बारे में पढ़ना चाहते हैं जिसको इरेज कर दिया जा रहा है तो प्लीज़ ये किताबें एक्वायर कर लीजिए। और अब अंत में जाके NCERT ने अपनी वेबसाइट से चैप्टर्स भी डिलीट कर दिए हैं। अब मैं आपके लिए नाइन्थ से ट्वेल्थ क्लास के कोर्सेज से भी हटाए गए चैप्टर्स का एक संक्षेप लिस्ट पेश करूँगा। क्लास ट्वेल्थ में history course chapter number nine, Kings and Chronicle the Mughal court sixteen and seventeen century, ये था चैप्टर का नाम, डिलीटेड। अक्सर कहा जाता है सरकार के दाहिने हाथ को नहीं पता बायां हाथ क्या कर रहा है। कई साल पहले CBSE ने सिलेबस से एक और अध्याय हटा दिया था, लेकिन ये अभी भी टेक्स्ट बुक में है। ये है chapter through the eyes of travellers perceptions of society. बारहवीं कक्षा की इतिहास की टेक्स्ट बुक्स के अन्य हटाए गए अध्याय हैं colonial cities, urbanisation, town planning और understanding the partition, politics, memory and experiences. बारहवीं कक्षा के छात्रों के लिए एक और history का टेक्स्ट बुक है, themes in world history. Class twelfth की किताब थीम्स इन इंडियन history, इसके तीन पार्ट हैं। पार्ट थ्री दिखाया आपको, ये पार्ट टू है और ये पार्ट वन है। इस पुस्तक से निम्नलिखित चैप्टर्स को हटा दिया गया है। Central Islamic lands, obviously Islamic land से प्रॉब्लम है। Confrontation of cultures and the industrial revolution. भला इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन से क्या प्रॉब्लम होगा? खैर, CBSE CBSE जाने। political science में बारहवीं कक्षा के लिए एक किताब है जिसका शीर्षक है स्वतंत्रता के बाद भारतीय राजनीति। इनमें से लोकप्रिय आंदोलनों का उदय और वन पार्टी डोमिनेंस का युग, इन दो अध्यायों को हटा दिया गया है। इससे स्पष्ट होता है कि भाजपा सरकार को इतिहास के मध्यकाल से ही नहीं बल्कि वन पार्टी डोमिनेंस और लोकप्रिय जन आंदोलनों से भी परहेज है। लेकिन सबसे चौंकाने वाली बात यह है कि इन पंक्तियों को मिटा दिया गया है इन टेक्स्ट बुक्स में से। Example one, Gandhi was particularly disliked by those who wanted Hindus to take revenge or who wanted India to become a country for the Hindus just as Pakistan was for Muslims. Deleted. Example 2, His steadfast, Gandhi's steadfast pursuit of Hindu Muslim unity provoked Hindu extremists so much that they made several attempts to assassinate Gandhiji. ये भी डिलीट हो गया है। एग्जाम्पल तीन, Gandhiji's death had an almost magical effect on the communal situation in the country. The government of India cracked down on organizations that were spreading communal hatred. Organizations like the Rashtriya Swayamsevak Sangh were banned for some years. भला टेक्स्ट बुक में कैसे हो सकता है कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ को बैन किया गया था? डिलीट करने के कारणों को मुझे समझाने की और जरूरत नहीं है, आप तो समझ ही गए होंगे। दुर्भाग्य से ये भविष्य के मतदाताओं को नहीं सिखाया जाएगा। कक्षा 10 में एक टेक्स्ट बुक है जिसका शीर्षक है लोकतांत्रिक राजनीति। हटाए गए चैप्टर्स के नाम है डेमोक्रेसी एंड डाइवर्सिटी। डाइवर्सिटी से परेशानी है, हम तो एक सिंगल यूनिफाइड वन सोसाइटी वाली वाले मुल्क हैं। पॉपुलर स्ट्रगल्स एंड मूवमेंट और चैलेंजेस ऑफ डेमोक्रेसी। प्रसिद्ध इतिहासकार इरफान हबीब शायद भारत के सर्वश्रेष्ठ मध्यकालीन इतिहासकारों में से एक हैं। उनको द डिप्लोमैट की रिपोर्ट में कोट किया गया था, उनके, उनका बयान, The focus of all the curriculum changes is on what pays maximum electoral dividends. Those who revise the textbooks have only a single-minded agenda of implementing the regressive and sectarian vision of an exclusive idea of India. School students में कुछ बातों का अंडरस्टैंडिंग नहीं डेवलप हो, उस कारण से भी सिलेबस में बदलाव किया गया था। कई इवेंट्स जो गलत थीं लेकिन अतीत में हुई, वे अभी भी इस सरकार के अधीन में हो रही हैं और इनके बारे में जो चैप्टर्स थे उन्हें हटा दिया गया है। उदाहरण के लिए आपातकाल या इमरजेंसी पर जो चैप्टर था उसे हटा दिया गया है। ये स्कूली बच्चों के बीच अथॉरिटेरियनिज्म या फिर अधिनायकवाद की समझ को रोकेगा। टेक्स्ट बुक से सामाजिक असमानता और जाति आधारित भेदभाव की चर्चाओं को भी हटा दिया गया है। एक्चुअली हिंदुत्व विचारक हिंदू समाज में जाति आधारित उत्पीड़न जैसी समस्याओं की किसी भी चर्चा को अवॉइड करना चाहते हैं। हिंदुत्व के इतिहासकार और भाजपा के नेता पुराने सिलेबस और टेक्स्ट बुक्स को मुगलों के प्रति सिंपैथेटिक या फिर सहानुभूति रखने का आरोप लगाते हैं।
लेकिन ये सच्चाई से कोसों दूर है। हटाए गए चैप्टर्स कहते हैं कि मुगलों ने सोचा था कि उनके पास भारत पर शासन करने के लिए एक डिवाइन राइट है। इस मिथ को परपेचुएट करने के लिए उन्होंने कोर्ट स्पॉन्सर्ड हिस्टोरियन से इतिहास लिखवाया है। पुराने टेक्स्ट बुक्स में हमारे तथाकथित मार्क्सवादी इतिहासकारों ने मुगल इतिहास लेखन को एक्सपोज किया था, परंतु अब ये सरकार और उनके इतिहासकार वही कर रहे हैं जो मुगलों ने किया था। क्या ये विडंबना नहीं है? नमस्कार।